दोस्तों आप सभी ने रसोई घर की मसालों की रानी यानि की दाल चीने का उपियोग तो कई बार किया होगा लेकिन क्या आप जानते हैं यह आपकी सभी प्रकार की बिमारियों का इलाज करने में सक्छम है दोस्तों जब दाल चीनी के साथ सहत का मेल हो जाए तो यह सोने पर सुहागे की बात हो जाती है दोस्तों अगर आप इसके गुड़ों से अंजान हैं तो बने रहे हमारे इस वीडियों के साथ क्योंकि इस वीडियों में हम आपको स्वास्त से जुड़ी दस ऐसी बड़ी बिमारियों के बारे में बताएंगे जिसका इलाज आप काफी सरलता और सहजता से घरेलू उपचार के दाल चीनी और सहथ के उपयोग से कर सकते हैं तो चलिए शुरू करती हैं नमबर वन, कैंसर दोस्तो दाल चीनी का प्रियोग कैंसर जैसे रोगों पर नेंतरण पाने में किया जता है दोस्तो वैज्ञानिकों ने आमासाइ कि कैंसर और हड़ी के बढ़ जाने की स्थिती में दाल चिनी और सहद को काफी लाबदायक बताया है एक माह तक गरम पानी में दाल चिनी पाउडर और सहद का सेवन इसके लिए काफी फायदे मन्द होता है इसके साथ ही साथ यह रोग प्रतिरोधक छमता को भी काफी बढ़ाता है नमबर टू हिरिदय रोग दोस्तों हिरिदय रोग से जुड़े समस्याओं के लिए दाल चिनी काफी सहायप होता है क्योंकि यह हिरिदय रोग की धमनियों में कलिस्ट्रॉल को जमने से रोपता है प्रति दिन सहद और दाल चिनी का गर्म पानी के साथ सेवन करने से काफी फायदा होता है दूस्तों आप डाल चिनी और सहत के मिस्टरड को रोटी के साथ भी खा सकती हैं इसके अलावा डाल चिनी को चाय में डाल कर भी पी सकती है इसके प्रियोग से हार्ट अटेक के संभावना काफी कम होती है दोस्तों मोटापे के लिए दाल चिनी का सेवन करना एक राम बढ़ का उपाय है यह सरीर में कुलिस्ट्रॉल को कम करता है जिससे मोटापा नहीं बढ़ता इसके लिए दाल चिनी का चाय पीना काफी फायदे मन्द होता है दोस्तों इसके अलामा एक चम्मच दाल चिने पाउडर को एक गिलास पानी में बॉयल कर लें इसके बाद उसमें दो बड़े चम्मच से सहद मिला लें और इसका सेवन सुबह नास्ते के आदी गंटे पहले और साम को सोते वक्त कर सकती है ऐसा करने से पेट के मोटापा से जुड़ी समस्याओं के लिए दो गुना फाइदा होता है इसके अतरिक्त पेट के चर्वी भी दीरे-दीरे समाप्त हो जाती है दोस्तों जोडों में दर्द होने पर दाल चिनी का प्रियोग काफी राहत देता है इसके लिए प्रति दिन दाल चिनी का गर्म पानी में सेवन तो काफी लाप्रद होता ही है इसके अलावा इस हलके गर्म पानी की दर्द वाले अस्थान पर मालिस करने में भी काफी राहत मिलता है दोस्तों इसके अलावा हम आपको बता दें कि इसका उपयोग अर्था राइटिस्ट के बिमारियों के लिए भी काफी फायदे मन होता है नमबर फाइट सर्दी खासी दोस्तों सर्दी खासी या गले की तकलीफों में दालचीनी बेहद असरदार दवा के रूप में काम करता है इसे पीश कर एक चमत सहथ के साथ एक चुटकी मात्रा में खाने से जुखाम में काफी राहत मिलता है आप गर्म या गुनगुने पानी में दालचीनी के पाउडर को भी सहत के साथ मिला कर पी सकती है दोस्तों दालचीनी के पाउडर को पेसे होई काली मिर्च के साथ सेवन करने से भी राहत मिलता है इससे पुराने कफ में भी काफी फादा होता है वह इन सभी की समस्याएं दूर होती है दोस्तों अपच, गैस, पेट दर्ड और एसिडिटी जैसे समस्याओं में भी दाल चिनी का पाउडर लेने से काफी आराम मिलता है इससे उल्टी दर्ष्ट के समस्याँ में भी लाब होता है और भोजन का पाचन भी बहतर होता है सहद और दाल चिनी के पाउडर का मिस्रड लेने से पेट का अलसर भी जड़ से ठीक हो जाता है नमबर सेवन, सिर दर्द दोस्तों ठंडी हवा लगने या सरदी के कारण होने वाले सिर दर्द में दाल चिनी का लेप लगाना काफी फाइदे मन्द होता है गर्मी के कारण होने वाले सिर्दर्द में दालचीने और तेजपत्पे को मिस्री के साथ चावल के पानी में पेश कर सूमने से भी सिर्दर्द दूर होता है इसके अलावा दालचिने के तेल कुछ बूंदे तिल्ली के तेल में मिलाकर सिर पर मालिस करने से भी सिर दर्द से राहत मिलती है दोस्तों दालचिने को पानी में रगड कर कनपटी पर गर्म लेप करने से भी आराम मिलता है नियमेत रूप से सहद और दालचिनी का सेवन करने से तनाव से भी राहत मिलता है और इसमरण सक्ती भी काफी बढ़ती है नमबर एट सौंदर्य दोस्तों तवचा और बालों के सौंदर्य में भी दालचिनी काफी कारगर है यह तवचा को निखारने के साथ साथ जूरियों को भी कम करता है दोस्तों सहद और दालचिनी के पेश्ट को रात को सोते वक्त चेहरे पर लगाएं और सुबह गरम पानी से धोलें ऐसा करने से चेहरा काफी क्रांती में हो जाता है दोस्तों इसके अलावां गंजेपन या बालों के गिरने के समस्या के लिए गरम जैतुन के तेल में एक चमच सहद और एक चमच दालचिनी पाउडर का पेश्ट बना कर इसे सिर में लगाएं और 15 मिनट बाद धोलें ऐसा करने से सौंदर्य में भी काफी राहत मिलता है और निखा राता है नमबर नाइन दर्द घाव और सूजन दोस्तों दालचिनी तेल का प्रियोग दर्द घाव और सूजन को समाप्त करने के लिए भी किया जाता है यह त्वचा की खुझली को भी समाप्थ करने के साथ-साथ दातों की दर्द में भी काफी राहत देता है मुँ के बधबू आने के समस्या में भी दालचीनी को मुँ में रख कर चूसना काफी लाबदायक होता है और मों में आने वाली बदबू से भी छुटकारा मिलता है नमबर टेन कानों से जुड़े समस्याओं के लिए दोस्तों दालचीनी और सहत के मिस्रड का कान के रोगों के लिए भी काफी फायदे मन्द होता है और बहरेपन के समस्या को भी समाप्त किया जा सकता है दोस्तों दालचीने के तेल की कुछ बूदे कान में डालने से भी लाब मिलता है अस्थमा और लकवा लगने पर भी बेहत फायदे मन्द होता है दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी से आपने दालचीने और सहत का उपयोग करना तथा इसके फायदों के बारे में समझी गए होंगे So friends, I hope यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक करिए तथा अपने friends और family के साथ share करिए और अगर इस वीडियो से जुड़ी आपके मन में कोई confusion हो तो आप comment करके पोच सकते हैं धन्यबाद दोस्तों